Hello students, today lecture is powered by BRCM College of Engineering and Technology आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Amazing Engineer के अंदर आज का टोपिक रहेगा हमारा hospital drawings से related जो हमने पिछले lecture के अंदर section 55 को end में छोड़ दिया था उसको हम continue करेंगे आज previous lecture में मैंने आपको बताया था कि हमारा जो bottom में mesh रहेगा उसका bottom जो bar रहेगा वो आपका main bar रहेगा और जो top का है आपका वो आपका distribution रहेगा and in the upper mesh top का आपका bar main bar हो जाएगा and जो bottom का है आपका distribution बार हो जाएगा now section x6 से start करेंगे हम और section x11 तक जाएगे जिसके अंदर आपका 6, 7, 8, 9 और 10 section पे आपका column का placement है यानि column आएगा उतर तो यहाँ पर आपका PCC है अगेन हम फोड़ा उपर जा रहें अपर direction में तो इससे आप हमारा PCC होगा तो यह PCC है अब lower जाल देखते हैं अब इस lower जाल में आप देखिएं यहाँ पर आपको दिखाया हुआ है 2 and 7a यह आपका lower match के अंदर first layer है और इससे upward 7b है जो आपका second layer है तो आपका जो 7b है यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है 20 mm का ring है 275 center to center spacing है in second layer और वहीं आपका जो second है वो आपका 16 mm का dia है 275 center to center spacing throughout the bar रहेगा एंद आपका जो 7a है वो 20 mm का आपका बार है 275 center to center spacing है extra bar है यह alternate with 2 135.137.5 mm center to center alternate और यहाँ पर आप देखेंगे just इसके side में यहाँ पर 2 लिखा हुआ है तो it means second number का bar आपका lower mesh में है and 7a उसके साथ alternate में है and 7 का भी आपका lower mesh के अंदर second layer में है यहीं पर आप all over देखेंगे हमारा second है all over अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका second जो bar है वो आपका lower mesh में है यानि y direction में है because यहाँ पर आप देखेंगे आप x6 आपका section है वो इससे डारा है and जो dotted bars है वो आपके इदर है तो जो dotted bars है वो आपके x direction में है lower section मैंने cover कर दिया है lower section के अंदर आपको x direction में आपको दिखा देता हूं देखें यहां पर throughout आपका 1 है यहां से लेकि यहां तक 1 number of bar क्या कहता है 16 mm का dia 275 center to center spacing throughout अंड हम इस section में चलेंगे यहां से लेकि यहां तक की जो हमारी length रहेगी उसके अंदर हम 6a को alternate place करेंगे first layer के अंदर 16 mm का ही रहेगा पर spacing 137 center to center हो जाएगी it means आपका 1 12 आ रहा है number 1 का फिर आपका 6a का